रो के रुलाता है मुहर्रम, आशूर का दिन याद दिलाता है मुहर्रम।
दोस्तों आज मैं आप लोगों को चार वीडियो दिखाने वाला हूं। स्क्रीन पर चार वीडियो चला करके अभी आप लोगों को दिखाने वाला हूं, जिस वीडियो को देखने के बाद आप खुद समझ जाएंगे कि किस तरह मुहर्रम के नाम पर अपने आप को मुसलमान कहने वाला मुहर्रम के नाम पर किस तरह मुसलमानों को बदनाम कर रहा है। मुहर्रम के नाम पर अब मूर्ति पूजना शुरू कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, अभी वीडियो में दिखाने वाला हूँ एक एक करके। मूर्ति पूजना शुरू कर दिया है मुहर्रम के नाम पर, और मुहर्रम के नाम पर हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की तौहीन कर रहे हैं, और हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु के बाद जिब्राइल अलैहिस्सलाम की भी तौहीन कर रहे हैं मूर्ति बना करके। अभी आप लोगों को वीडियो दिखाने वाला हूं, उससे पहले आप लोगों से मैं कहना चाहता हूं कि देखिए ये वीडियो दिखाने के बाद, ये वीडियो मैं इसलिए दिखा रहा हूं क्योंकि मैं न्यूज़ चलाता हूं, आप जानते हैं insaniat Tv पर मैं न्यूज़ देता रहता हूं, लेकिन एक मुसलमान होने के नाते बाकी वीडियो से अलग, मतलब थोड़ा हट करके आज मैं ये वीडियो बना रहा हूं। और मुझे पता है कि वीडियो देखने के बाद कई लोग आएंगे, तरह तरह के लोग आएंगे और तरह तरह के comment करेंगे, लेकिन आप लोगों को बता देता हूं कि देखिए ये मत पूछना कि तुम शिया हो, तुम सुन्नी हो, तुम वहाबी हो, तुम हिंदू हो, ये मत कहना। और मैं भी ये आप लोगों से नहीं पूछता हूं कि आप क्या हैं, आप हिंदू हैं या शिया हैं या सुन्नी हैं या वहाबी हैं, अहले हदीस, इससे कोई मतलब नहीं। बस मतलब है मुसलमान से। मैं एक मुसलमान हूं, आप भी एक मुसलमान हैं, लेकिन एक मुसलमान होकर के, मुसलमान कह करके, मुसलमान के नाम पर मुहर्रम में मूर्ति पूजना कहाँ तक सही है? आप वीडियो देखिए, देखिए वीडियो किस तरह हुसैन के नाम पर, और इधर से एक बच्चा जाता है और वहां पर अपना सर झुकाता है। देखिए सर झुकाता है, और सर झुकाना, सजदा करना इस्लाम में, इस मुसलमान किसे कहते हैं? जो इस्लाम धर्म को मानता है। और इस्लाम में सर झुका करके सजदा करना अल्लाह के सिवा कहाँ तक सही है? और सिर्फ इस्लाम धर्म में नहीं बल्कि हिंदू धर्म में भी मना है, सनातन धर्म में भी मना है। दोस्तों आप लोगों को मैं बता दूं, जब सीता को रावण ने अपहरण करके ले गया था, लेकिन जब हनुमान और लक्ष्मण जी जा करके चंगुल से छुड़ा करके जब लाए, तब सीता जी राम जी के पैर पड़ रही थी और नमन करना चाह रही थी, लेकिन जा रही थी नमन करने, पैर छूने, सर झुकाने, तो श्री राम जी पकड़ कर उठा लेते हैं और कहते हैं राम रामाय नमः, राम रामाय सत्यम, मतलब तुम्हारा राम का भी राम है, तुम्हारा राम का भी राम है और वो राम सच्चा है, उस राम को नमन करो।
अपने आगे झुकने नहीं दिया। मतलब इस्लाम में भी और सनातन धर्म में भी, यानी हिंदू धर्म में भी एक ईश्वर के सिवा किसी के आगे सजदा करने से मना किया है। लेकिन एक मुसलमान होकर के, एक तौहीद वाला कहला करके मुसलमान के नाम पर, मुहर्रम के नाम पर आप देख सकते हैं वीडियो किस तरह सजदा कर रहे हैं और सर झुका रहे हैं। उसके बाद देखिए और एक वीडियो देखिए, एक मूर्ति बना दी गई है और मूर्ति उठा करके रखी है, एक लग रहा है कोई ताजिया है या क्या है पता नहीं। तो कहा जा रहा है कि ये मूर्ति जिब्राइल अलैहिस्सलाम है। बताइए, जिब्राइल अलैहिस्सलाम की तौहीन हुई कि नहीं हुई? इस्लाम में मूर्ति बनाना कहाँ तक सही है? आप लोग मुसलमान हैं, क्या आप बता सकते हैं सही है या गलत है? गलत है, आप लोग भी जानते होंगे। उसके अलावा देखिए औरतों का जश्न देखिए, इस्लाम में, इस्लाम में किसी भी मजलिस में इस तरह औरतों का जश्न मनाना कहाँ तक सही है? इसीलिए मैं कहता हूं कि मुहर्रम के नाम पर लोग किस तरह मुसलमानों को बदनाम कर रहे हैं। उसके अलावा और एक वीडियो देखिए, हुसैन रजी अल्लाह अन्हु की एक्टिंग कर रहा है, वो नमाज पढ़ रहा है, सजदा जा रहा है और एक आदमी, एक बंदा तलवार लेकर के खड़ा है और वो कह रहा है कि हम Gam E Hussain मना रहे हैं। बताइए, अगर आप मुसलमान हैं, अगर आप मुसलमान हैं तो ये जो नमाज पढ़ रहे हैं, हुसैन रजी अल्लाह अन्हु की एक्टिंग कर रहा है, आप बताइए ये हुसैन रजी अल्लाह अन्हु की तौहीन हुई कि नहीं हुई? बताइए। अब आप ये मत पूछना कि वो जो एक्टिंग कर रहा है, वो जो मूर्ति के सामने जो सजदा कर रहा है, वो जो औरतें जश्न मना रहे हैं वो लोग कौन है, शिया हैं या सुन्नी है या कौन है, ये मत पूछो, ये मत पूछो वो कौन है। सिर्फ ये जानना चाहता हूँ कि क्या वो लोग मुसलमान हैं? अगर मुसलमान हैं तो क्या मुसलमान इस्लाम धर्म में ये सब काम जायज़ है? दोस्तों, एक यूट्यूबर के साथ साथ एक मुस्लिम होने के नाते आप लोगों को ये सारी बातें बताई। उसके बाद अगर आप लोग कुछ कहना चाहते हैं तो comment बॉक्स खुला है, वैसे तो हर किसी का comment पढ़ता हूं, चाहे आप लोग जैसा भी comment कीजिए तो हर किसी का comment पढ़ता हूं। अगर वीडियो अच्छी लगी, मेरी बातों से सहमत हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को एक लाइक करके एक शेयर कीजिए।